नमस्कार, संस्कृति आईएएस के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं केंद्र और राज्य की विधायी शक्तियों के बारे में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टू फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट्स होती है, कौन कौन सी? एक तो होती है आपकी यूनिटरी और एक होती है आपकी फेडरल। यूनिटरी की बात करें तो जिसमें जो मोर ऑफ द पावर्स होती हैं वो किसके पास होती हैं? सेंटर्स के पास होती हैं। जैसे कि आपकी एग्जाम्पल कंट्रीज हो गई चाइना, फ्रांस, जापान। तो ये जो कंट्रीज हैं यहाँ पर जो मोर ऑफ द पावर्स है वो किसके पास है? सेंटर्स के पास है। और वहीं अगर मैं अनदर हैंड बात करूं फेडरल गवर्नमेंट की, तो वो कहां पर है? इंडिया और यूएस में है। यहाँ पर जो पावर्स हैं वो डिवाइड हो जाती हैं बिटवीन स्टेट्स एंड सेंटर्स। तो उन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। कई बार स्टेट्स एंड सेंटर्स में बहुत सारे झगड़े भी होते हैं बहुत सारे विषयों को लेकर के। यहाँ पर आप देखोगे कि तीन आपकी सूचियां भी दी गई हैं जहां पर अलग-अलग जो विषय हैं उसके अंतर्गत रखे गए हैं। ठीक है, तो आज इन्हीं सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। सेंटर और स्टेट की यदि मैं बात करूं, जो कि हमारा क्या है, एक फेडरल टाइप ऑफ गवर्नमेंट है, इसके तहत ये आता है। यहाँ पर आपके तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट जाते हैं। एक तो आपका लेजिस्लेचर, दूसरा होता है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स और तीसरा होता है फाइनेंशियल पावर्स, जो इन दोनों के तहत डिवाइड की जाती है। तो आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? विधायी शक्तियां यानी कि लेजिस्लेटिव पावर्स के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर याद रखिएगा कि जो इमरजेंसी का टाइम है, वैसे तो भारत में क्या है, फेडरल टाइप ऑफ गवर्नमेंट है, लेकिन जब इमरजेंसी होती है उस टाइम भारत जो परफॉर्म करेगा वो unitary type of government perform करता है, यानी कि केंद्र की शक्तियां उस टाइम राज्य से बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं यदि इमरजेंसी लगी हुई है तो। सिर्फ यही एक कंडीशन है जहां पर हम क्या फॉलो करते हैं, unitary type of government follow करते हैं। तो ये आपको एक चीज समझ में आ गई। चलिए अब शुरुआत कर लेते हैं अपने लेक्चर की, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इससे उनको समझेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले सूचना कि आप सभी के लिए जो बैच है शुरू होने वाला है संस्कृति पीसीएस का, किन किन स्टेट्स का शुरू हो रहा है, तो यूपी पीसीएस का, बीपीएससी का, आरपीएससी का और एमपीपीएससी का। ये बैचेस आपके thirtieth March, thirty first March, twelve Feb and thirty March से शुरू हो रहे हैं। तो जो भी स्टूडेंट इसमें ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं अपनी क्लास। सबसे पहला क्या है, इसके बारे में बात करेंगे कि कहाँ, कौन से भाग में संविधान के इसके बारे में चर्चा की गई है और कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं। तो दो आर्टिकल्स हैं जहां पर इनकी पावर्स बताई गई हैं। किसके लिए है? लेजिस्लेटिव के लिए सिर्फ। ठीक है, यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल की बात नहीं कर रही हूं मैं, सिर्फ लेजिस्लेटिव की बात कर रही हूँ। तो संविधान के भाग 11 में अनुच्छेद 245 और 255 तक, यानी कि 245 से लेकर के 255 तक केंद्र और राज्य की विधायी संबंधी जो शक्तियां हैं उन पर चर्चा की गई है। ठीक है, तो इन्हीं को आज हम जानेंगे क्या शक्तियां हैं और क्या-क्या इसमें महत्वपूर्ण बिंदु है।
इसके अतिरिक्त कुछ अन्य अनुच्छेद भी हैं जो जहां पर आपके एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स आ जाती हैं। भारतीय संविधान केंद्र और राज्यों के बीच उनके क्षेत्र के हिसाब से विधायी शक्तियों का बंटवारा करता है। तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो भी उनका एरिया है, उसके अकॉर्डिंग क्या करता है, डिवाइडेशन कर देता है। संविधान पांच असाधारण परिस्थितियों के अंतर्गत राज्य क्षेत्र में संसदीय विधान सहित कुछ मामलों में क्या करेगा, राज्य विधानमंडल पर केंद्र के नियंत्रण की व्यवस्था कर देता है। और जैसे मैंने बताया कि वो क्या होता है, इमरजेंसी का टाइम होता है, जहां पर आपकी क्या हो जाएंगी, केंद्र की पावर बहुत ज्यादा ऊपर हो जाती है, वहां पे सिर्फ हम क्या है, unitary type of government follow करते हैं। ठीक, चलिए केंद्र और राज्य विधान का क्षेत्रीय विस्तार की यदि बात की जाए तो संविधान के अनुच्छेद 245 में क्या कहा गया है कि संविधान के उपबंधों के अधीन रहते हुए संसद, जो लाइन लिखी गई है उस अनुच्छेद की वो पूरी यहाँ पे मैंने एज इट इज लिखी है। संसद भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र अथवा उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकेगी तथा किसी राज्य विधानमंडल पर उस संपूर्ण राज्य अथवा किसी भाग के लिए विधि बना सकता है। अब सिंपल फॉर्म में इसको समझते हैं क्योंकि ये तो बड़ा टिपिकल लग रहा है हमें। तो संसद क्या कर सकती है, पूरे भारत या इसके किसी भी भाग, पूरा इंडिया, ठीक है, और यहाँ पे इसके कोई भी स्टेट या ड्यूटीज है तो उसके किसी भी भाग के लिए कानून बना सकती है, किसी पूरे भारत में, चाहे वो आपका यूपी हो जाए, चाहे वो बिहार हो जाए, चाहे वो नागालैंड हो जाए, सबके लिए वो कानून बना सकती है। कौन? संसद, ठीक है, याद रखिएगा, इसके किसी भी क्षेत्र के लिए कानून बना सकती है। वहीं संसद का कानून भारतीय नागरिकों एवं उनकी चाहे जहां पे भी वर्ल्ड में संपत्ति है उस पर लागू होगा, विश्व में कहीं भी उनकी संपत्ति हो। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जब संसद ने कोई भी कानून बनाया है तो और वो भारतीय नागरिक है तो उसकी कहीं भी संपत्ति है वो वहां पर भी लागू होता है। राज्य विधानमंडल क्या करेगा, पूरे राज्य या राज्य के किसी क्षेत्र के लिए कानून बना सकता है। सिर्फ राज्य विधानमंडल सिर्फ राज्य के लिए बनाएगा और राज्य के किसी पार्ट के लिए बनाएगा। लेकिन संसद क्या है, पूरे भारत या इससे संबंधित कोई भी इलाका है, इन सभी क्षेत्रों के लिए क्या कर सकती है, कानून बना सकती है। ये दो चीजें आपको पता चल गई। चलिए आगे देख लेते हैं। केंद्र और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का बंटवारा किस प्रकार से होता है। तो संविधान की सातवीं अनुसूची में केंद्र एवं राज्य के बीच विधायी विषयों के बंटवारे के संबंध में त्रिस्तरीय व्यवस्था की गई है। ठीक है, अब ये त्रिस्तरीय व्यवस्था में आपकी क्या आ जाती है, तीन सूचियां आ जाती हैं। कौन-कौन सी सूची? सबसे पहली सूची होती है आपकी संघ सूची, ठीक है, दूसरी सूची हो जाती है राज्य सूची और तीसरी सूची हो जाती है समवर्ती सूची। देखिए संघ सूची अलग है, दूसरी राज्य सूची है जिसमें कुछ विषय रखे गए हैं, और इन दोनों के जो कॉमन विषय हैं वो किसमें रखे गए हैं, समवर्ती सूची में रखे गए हैं, जिस पर ये दोनों मिलकर के कानून बना सकते हैं। राज्य सूची में जो राज्य के विषय है उसमें सिर्फ राज्य कानून बना सकता है, संघ के विषय में जो संघ के विषय है उस पर सिर्फ संघ कानून बना सकता है। लेकिन समवर्ती सूची में जो आपके टॉपिक्स आएंगे ये दोनों सहमति से इस पर कानून बना सकते हैं। ठीक है, आपको ये समझ में आ गया।
अब अगर इनके बीच में कानून बनाने को, को लेकर के कोई मतभेद है तब उस स्थिति में क्या होगा? तो चलिए उसको भी समझ लेते हैं कि भाई ये दोनों नहीं पटरी खा रही है, कभी-कभी नहीं खाती है, तो उस स्थिति में क्या किया जाएगा। तो बात कर लेते हैं संघ सूची से संबंधित किसी भी विषय पर कानून बनाने की शक्ति किसके पास है? संसद के पास है। कौन बनाएगा? संसद बनाएगा संघ सूची से संबंधित कोई भी कानून। लेकिन वही राज्य विधानमंडल यानी कि राज्य सूची से संबंधित जो भी चीजें शामिल हैं, कानून बनाना है वो कौन बनाएगा? राज्य बनाएगा। ठीक है, जो राज्य सूची में विषय शामिल है उसमें। समवर्ती सूची के संबंध में संसद एवं राज्य विधानमंडल दोनों कानून बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। अब वो जो मैंने आपको एक सिचुएशन बताई थी कि अगर दोनों उस पर राजी नहीं हो रहे हैं कानून बनाने को लेकर के, तब क्या होगा? तो उस स्थिति में यदि समवर्ती सूची के किसी विषय को लेकर के केंद्रीय कानून और राज्य कानून संघर्ष की स्थिति आ जाए तो केंद्रीय कानून राज्य कानून पर प्रभावी होगा, यानी कि सेंटर को ज्यादा यहाँ पर मान्यता दी जाएगी, जो केंद्रीय कानून है उसको ज्यादा मान्यता दी जाएगी, एक्सपेक्ट आप देखोगे राज्य कानून पर। लेकिन एक जगह राज्य भी हावी हो जाता है, कैसे? यदि उसको क्या प्राप्त हो, राष्ट्रपति की सिफारिश सुरक्षित है उसके पास, उस स्थिति में राज्य क्या हो जाता है, मोर पावरफुल हो जाता है। ठीक है, यदि राज्य द्वारा बनाया गया कानून राष्ट्रपति की सिफारिशों के लिए सुरक्षित है और उसे राष्ट्रपति की सहमति मिल गई है, उस स्थिति में राज्य का कानून प्रभावी होगा, ना कि केंद्र का कानून। तो यहाँ पर सिचुएशंस जो हैं उनको याद रखिएगा। पहली सिचुएशन क्या थी कि अगर इन दोनों में मतभेद चल रहा है, ठीक है, और राष्ट्रपति का कोई लेना देना नहीं है, उस स्थिति में केंद्र के पास पावर है, केंद्र मोर पावरफुल हो जाएगा और उसका जो कानून है उसको क्या है, प्राथमिकता दी जाएगी। लेकिन राज्य ने ऐसा कोई कानून पारित किया है या बनाना चाहता है और उसको राष्ट्रपति की सिफारिश मिली है और राष्ट्रपति की सहमति मिली है, उस स्थिति में जो कानून को प्राथमिकता दी जाएगी, राज्य के कानून को प्राथमिकता दी जाएगी, एक्सपेक्ट आपके केंद्र के कानून को। ठीक है, क्लियर हो गया ये। लेकिन संसद भी इस विषय पर कानून बना सकती है। एक और चीज हो गई कि लेकिन इसमें क्या है, संसद भी इस विषय पर कानून बना सकती है, उसको अधिकार है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं जो अवशिष्ट सूची हो जाती है। ठीक है, अवशिष्ट सूची से संबंधित विषय, जो विषय तीनों सूची में ही नहीं है, ठीक है, सम्मिलित नहीं है, इस पर सिर्फ और सिर्फ कानून बनाने का अधिकार संसद का होता है और किसी का अधिकार नहीं है जो उस पर कानून बना सके। ठीक है, तो ये तो आपकी दो एक्सेप्शंस हो गए जहां पर मैंने बताया कि कब राज्य ज्यादा पावरफुल हो जाएगा और कब केंद्र ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे बात कर लेते हैं राज्य क्षेत्र में संसदीय विधान।
संविधान संसद को यह शक्ति प्रदान करता है कि वह निम्नलिखित पांच असाधारण परिस्थितियों में राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सके। तो कब राज्य सूची के विषयों पर संसद कानून बना सकता है, इसकी हम बात करेंगे। ऐसे तो अधिकार क्या है, राज्य का ही है, राज्य विधानमंडल ही राज्य से संबंधित कानून बनाएगा, लेकिन कुछ परिस्थितियां हैं, ऐसी पांच परिस्थितियां हैं जहां पर क्या करेगी संसद कानून बनाएगी राज्य के लिए, ठीक है, राज्य सूची के लिए। चलिए सबसे पहले है जब राज्यसभा एक प्रस्ताव पारित कर दे, ठीक है, यहाँ पर प्रस्ताव पारित कर दिया जाए क्या कि यदि राज्यसभा यह प्रस्ताव पारित कर दे कि राष्ट्र हित में, और यह प्रस्ताव संबंधित किससे होना चाहिए, राष्ट्र हित से संबंधित होना चाहिए, ठीक है, तो राष्ट्र हित में यह आवश्यक है कि संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाना चाहिए, तब संसद ऐसे कानून बना सकती है। जुड़ा किससे हो, वो राष्ट्र हित से जुड़ा हो, तभी क्या करेगी संसद राज्य सूची के लिए कानून बनाएगी, ठीक है। इस प्रस्ताव को राज्यसभा में उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत मिलने चाहिए। कैसे? दो तिहाई बहुमत से वह पारित होना चाहिए, तब वह कानून बनेगा, यानी कि ये अनिवार्य है। ये पॉइंट अगर ऐसा नहीं है तो नहीं बन सकता है। तो अनिवार्यता यहाँ पर क्या है कि राज्यसभा में जो भी सदस्य उपस्थित हैं उनका दो तिहाई बहुमत उसको मिलना चाहिए, ठीक है। यह प्रस्ताव एक वर्ष तक ही प्रभावी रहेगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज, इसमें बार बार आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन एक ही बार में दो साल के लिए आगे एक्सटेंड नहीं किया जा सकता है। एक एक साल बढ़ेगा लेकिन एक बार में दो साल आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। कब? जब राज्यसभा एक प्रस्ताव पारित कर दे और वो संबंधित किससे हो, राष्ट्र हित से संबंधित हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें यह है कि जो राज्यसभा में सदस्य हैं दो तिहाई बहुमत मिलना चाहिए, अनिवार्य है। दूसरा, यह प्रस्ताव एक वर्ष तक प्रभावी रहेगा। तीसरा, कि इसे बार बार आगे बढ़ाया जा सकता है, सिर्फ एक एक साल के लिए, दो साल के लिए नहीं, ठीक। चलो आगे चलते हैं। क्या राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान, जब मैंने बताया था ना इमरजेंसी के दौरान क्या आते हैं, हम यूनिटरी जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो फॉलो करने लगते हैं, ठीक। तो यदि इमरजेंसी लगी हुई है उस स्थिति में राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकता है कौन, संसद, ठीक है। ऐसे कानून आपातकाल समाप्त होने के छह माह तक प्रभावी रहेंगे। तो ये जो टाइम ड्यूरेशन है वो क्या है, छह माह है। और ये जो क्वेश्चंस आते हैं ना आपके स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें ऐसा स्टेटमेंट दिया होगा एज it is, क्या कि ऐसे कानून आपातकाल समाप्त होने के तीन माह तक प्रभावी रहते हैं। लेकिन अगर आपको याद है कि ये छह माह तक प्रभावी रहते हैं तो आप इस स्टेटमेंट को क्या कर दोगे, गलत कर दो कि जो स्टेटमेंट इसमें दिया गया है इससे संबंधित, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। आगे आ जाते हैं राज्य के अनुरोध पर। जब राज्य ये कह रहा है खुद कि मेरे से संबंधित जो चीजें हैं वो हम नहीं बना पा रहे भाई, तो आप संसद संसद से कह रहा है कि आप ये कानून बनाओ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, कि जो तीन या चार राज्य चाहते हैं कि इस विषय पर कानून संसद बनाए तो सिर्फ उन्हीं राज्यों पर वो कानून लागू होगा, बाकी राज्य जिन्होंने नहीं कहा है संसद से या जो इसमें इन्वॉल्व नहीं है उस पर यह कानून लागू नहीं होगा। इसका जीता जाता एग्जाम्पल आप एक बता दो कौन सा है, पता है? यूसीसी कहां पर लागू हुआ है अभी, स्टेट बताइए जहां पर हाल ही में यूसीसी लागू हुआ है, ठीक है, और ये इसी का जीता जागता एक लाइव एग्जाम्पल है, ठीक। चलिए आगे आ जाते हैं। जब दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडल प्रस्ताव पारित करें कि राज्य सूची के मसले पर कानून बनाया जाए, जब वो खुद कहें कि राज्य सूची का जो मसला है इसको आप सॉल्व करो, तभी इस पर कानून बनाया जा सकता है, ठीक है। संसद उस मामले से संबंध में कानून बना सकती है, ठीक। अब हम खुद ही कह रहे हैं बनाओ तो बनाएगी, या कानून उन्हीं राज्यों पर लागू होगा जैसे मैंने बताया कि जो दो तीन चार स्टेट मिलकर के कह रहे हैं कि कानून बनाओ, तो सिर्फ उन्हीं स्टेट्स पर लागू होगा, बाकी स्टेट्स को इससे कोई लेना देना नहीं है, ना उन पर ये कानून लागू होगा, ठीक है। कोई अन्य राज्य इस संबंध में विधानमंडल में पारित प्रस्ताव के माध्यम से इस कानून को लागू कर सकता है, ठीक है। इस तरह के कानून का संशोधन या इस पर पुनर्विचार संसद ही कर सकती है, क्योंकि संसद ने ही बनाया है, ठीक है, ना कि संबंधित राज्य कर सकता है, ठीक है। और कोई अन्य राज्य चाहे तो विधानमंडल में पारित प्रस्ताव करके इस कानून को लागू कर सकता है, अगर नहीं चाहता है तो नहीं करेगा, ठीक। चलो, तो ये तो बात हो गई इससे संबंधित, यहाँ पे क्या पॉइंट्स थे आपके क्लियर हो गए। आगे बात कर लेते हैं, अब अंतरराष्ट्रीय समझौते को लागू करना है तब यह पावर किसके पास हो जाएगी, संसद के पास हो जाएगी कि वह कानून बनाए, ठीक है। तो संसद राज्य सूची के किसी भी विषय पर अंतरराष्ट्रीय संधि या समझौते के लिए कानून बना सकती है, ठीक है। यह व्यवस्था केंद्र को अपने अंतरराष्ट्रीय दायित्व और प्रतिबद्धता को पूरा करने के योग्य बनाती है। तो ये तो एक इंपॉर्टेंट चीज है, जब भी इंटरनेशनल आपके अग्रीमेंट्स होंगे ये कार्य होगा। राष्ट्रपति शासन के दौरान इमरजेंसी, राष्ट्रपति शासन, प्रेसिडेंट रूल रख जाएगा, तो उस टाइम भी संसद के पास अधिकार है कि वो राज्य सूची से संबंधित जो कानून है उन्हें बना सकता है, ठीक है। तो जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो जाए तब यह कार्य होगा। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा जो कानून बनाया रहेगा वो प्रभावी रहता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज अब भी आपने पीछे देखी, क्या थी? इमरजेंसी के दौरान जब भी कोई कानून बनाएगी संसद वो सिर्फ इमरजेंसी के छह महीने तक प्रभावी रहेगा। लेकिन यदि वो राष्ट्रपति शासन के दौरान कोई कानून बनाया गया है राज्य सूची के विषय पर तो वो उसके बाद तक भी जारी रहेगा, चाहे राष्ट्रपति शासन हट जाए, ठीक। ये एक डिफरेंस है। चलो आगे देखते हैं, ऐसे कानून को राज्य विधानमंडल द्वारा निरसित परिवर्तित या पुनः लागू किया जा सकता है। ठीक है, तो ये इस पर है, राज्य विधानमंडल द्वारा इसे निरसित किया जा सकता है, परिवर्तित किया जा सकता है और पुनः लागू किया जा सकता है। इस पर डिपेंड कर रहा है, ये इसमें चेंजमेंट कर सकता है, लेकिन जो संसद द्वारा बनाया गया कानून है राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी रहेगा। डिपेंड कर रहा है कि ये क्या चेंजमेंट करना चाहते हैं। ठीक, चलिए, तो ये तो थी इंपॉर्टेंट चीजें जो हमने देखी पढ़ी। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा जो इसकी लेजिस्लेटिव पावर का जो डिवाइडेशन है वो कैसे किया गया है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।